दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर K.K. Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मेरे पास एक सवाल अक्सर आता है कि सर fistula हो गया है, ऑपरेशन कराएं या ना कराएं। तो दोस्तों आज हम आपको इसी के बारे में पूरी जानकारी देंगे कि fistula होने के बाद में ऑपरेशन कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, क्या fistula बिना ऑपरेशन के भी ठीक हो सकता है। आज आपके कई सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। और दोस्तों मैं जो सबसे इम्पोर्टेंट बात करूंगा, मैं तीन मेन ऐसी चीज़ों के बारे में बात करूंगा जो fistula का ऑपरेशन कराने के बाद जो कंडीशंस होती हैं उनमें तीन जो सबसे मुख्य तकलीफ़ें होती हैं उसमें जो तीसरी वाली है वो लाइफ टाइम आपको फेस करना पड़ता है। तो आज मैं इसके बारे में बताऊंगा कि fistula का ऑपरेशन कराने के बाद में क्या क्या दिक्कतें होती हैं और fistula क्या होता है, कैसे होता है। इसके ऊपर मैंने कई सारी वीडियो पहले बना रखी हुई है, आप जा करके उसको प्लेलिस्ट में चेक करिएगा। fistula करके एक अलग से प्लेलिस्ट है, उसको जरूर चेक करिएगा, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि मेरी एक वेबसाइट है drkkpandey.com, आप वहाँ पर अगर जाते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है related to fistula and other बहुत सारी चीज़ों के बारे में। अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं बीमारियों के बारे में जानना और उसके बारे में पूरी आर्टिकल आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको वहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो एक बार जा कर के विजिट जरूर करिएगा और वहाँ पे fistula के बारे में भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो आज हम जो बात करने वाले हैं दोस्तों वो है क्या fistula में surgery कराना ज़रूरी है या fistula में क्या surgery से ही ठीक हो सकता है, या fistula अगर हो गया है तो surgery कराने के बाद में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। आज आपको ये सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं, अंत तक बने रहिएगा, बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाली है। दोस्तों अगर किसी को fistula हो गया है तो पहले ये समझ लीजिए कि fistula होता क्या है, तब आपको surgery के बारे में समझ में आएगा कि surgery क्यों नहीं करानी चाहिए या क्यों करानी चाहिए। आपको ये दोनों जवाब मिल जाएंगे। पहले समझ लीजिए fistula क्या होता है। fistula बेसिकली एक ऐसी कैनाल है जो आपके रेक्टम को बाहर के चीज़ से जोड़ती है। मतलब आपका जो रेक्टम है, रेक्टम के अंदर अंदर से एक नली जैसा बनते चली आती है और आकर के बाहर एक ओपनिंग शुरू कर देती है। वो एनस के आसपास का कोई भी एरिया हो सकता है। कभी कभी ये बाहर से शुरू होकर अंदर की तरफ भी जा सकती है, दोनों कंडीशन हो सकती है। ज़्यादातर ये अंदर से बाहर की तरफ आती है। इसकी शुरुआत कैसे होती है? जब भी ये किसी को अगर anal fistula हुआ है तो आप अगर याद करेंगे तो आपको 6-8 महीने पहले, साल भर पहले लैट्रिन के रास्ते में जलन, कभी ऐसा हुआ होगा कि फिशर, जलन बेसिकली फिशर की वजह से ही होता है, तो ऐसा महसूस हुआ होगा कि आपकी लैट्रिन कभी कड़ी हुई हो और कड़ी होने के बाद में वहाँ पे जलन सी महसूस हुई हो।
कुछ दिन तक जलन बरकरार रही हो, अगर आपने उसका सही से ट्रीटमेंट नहीं किया तो वो जो जलन महसूस हो रही है या वहाँ पे जो दर्द महसूस हो रहा है, चूँकि वो फिशर की वजह से होता है, अंदर कट जाता है लैट्रिन हार्ड होने की वजह से, और वो जो एक फिशर बन जाता है वही फिशर में अंदर घाव होता चला जाता है, चूँकि वो ठीक नहीं होता है तो एक लंबे समय तक चलते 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 क्या होता है कि बाहर की तरफ वहाँ से घाव बनता है, पस फॉर्मेशन होता है। कभी कभी पस लैट्रिन के रास्ते में साथ साथ में आता है, कभी कभी वो अंदर चलता चला जाता है और अंदर के साथ में वो जो एक घाव है वो अंदर बनते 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 कभी कभी एक शैक जैसा बना लेता है। शैक मतलब एक छोटा सा गड्ढा जैसा हो जाता है जिसके अंदर पस भरा हुआ होता है, उसको बोलते हैं सैक। तो कभी कभी कंडीशन ऐसी होती है कि अंदर सैक बना होता है और उस सैक के अंदर में पस इकट्ठा होता रहता है और लैट्रिन के रास्ते से अंदर से अंदर आता रहता है, अभी उसकी बाहर कोई ओपनिंग नहीं हुई है। तो कभी कभी इस तरह का स्ट्रक्चर भी बन जाता है। एक कंडीशन ऐसी बनती है कि मान लीजिए सैक बन गया और उस सैक में से एक अलग से एक ओपनिंग अंदर से बाहर की तरफ आनी शुरू हो जाती है और बाहर आकर के एक अलग ओपनिंग बन जाती है। तो ये कंडीशन भी बनती है और बाद में जाकर के इसी को हम fistula कह देते हैं, ठीक है। तो एक कंडीशन ऐसी होती है। कभी कभी क्या होता है कि अंदर से एक ट्रैक बना और वो सीधे बिना किसी सैक के अंदर होते होते बाहर की तरफ आ गया, तो ऐसा भी होता है, ये भी एक fistula का पार्ट है। कभी कभी क्या होता है कि वहां से जो अंदर से बना हुआ है वहां से एक अंदर के साइड में नली चली गई और अंदर की जो मसल्स होती है वहां से घूम करके फिर बाहर की तरफ आती है। तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड fistula इसको कह सकते हैं आप, ठीक है, कॉम्प्लेक्स fistula. इसकी अलग अलग कैटेगरी है, ठीक है, कि अंदर अगर मसल्स के साथ में आती है तो उसको क्या कहते हैं। आप अगर मेरी दूसरी वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो मेरे कहने का सेंस क्या है कि कई तरह की fistula होती हैं, कई जगह से आते हैं बाहर की तरफ में, कॉम्प्लिकेशंस बहुत सारे होते हैं। कभी कभी fistula यहाँ से ओपन हो करके और अंदर के अंदर के करते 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 जा करके किसी दूसरे ऑर्गन में ओपन हो जाता है, जैसे आसपास में वेजाइना है, एनस का दूसरा जो पार्ट है या ब्लैडर है, ठीक है, या दूसरे जो पार्ट है वहाँ पे जाकर के ओपन हो जाता है, तो वो एक अलग fistula बन जाता है और एक कॉम्प्लिकेशन पैदा करता है, ठीक। अब हम बात करते हैं कि ऑपरेशन क्यों नहीं कराना चाहिए। पहला जो कारण है वो ये है कि इसका जो कॉम्प्लिकेशन होता है कि जब भी आपने अगर anal fistula का या फिशर का या पाइल्स का अगर आपने ऑपरेशन करा लिया तो ऑपरेशन कराने के बाद में क्या होता है कि ये जो एनस की मसल्स होती है वो कट जाती है। एनस की जो मसल्स होती है वो कट जाती है, जिससे क्या होता है कि एनस का जो सिकुड़ना और फैलना, ये जो पोर्शन होता है जिसकी वजह से लेट्रिन आप पास करते हैं वो बंद हो जाता है, चूंकि आप उसको कर नहीं पाते हैं। एनस की जो मसल्स होती है वो सिकुड़ना और बंद करना इसी मसल्स की वजह से होता है, एनल इंस्फिंक्टर एनआई जिसको बोलते हैं, ठीक है। अब वो क्या होता है कि वो मसल अगर कट गई किसी भी कारणवश, कभी ऑपरेशन करने में अगर वो गलती से भी कट जाती है तो क्या होता है कि स्टूल को पास करना, चूंकि बाद में जाकर के जब वो घाव सूखता है तो धीरे धीरे करके वहाँ पे हार्डनिंग हो जाती है। एनस का जो पोर्शन होता है जहाँ से स्टूल पास होता है वो हार्ड हो जाता है और उस पोजीशन को बोलते हैं एनल स्टीनोसिस या एनल स्ट्रक्चर।
आप ये टर्म कभी सर्च करिएगा यूट्यूब पे या फिर आप गूगल पे जाकर के इसको सर्च करिएगा तो आपको पता चलेगा इसके बारे में कि बेसिकली वो कंडीशन होती है जिसमें एनस का जो द्वार होता है या एनस की जो मसल्स होती है वो कड़ी हो जाती है। कड़ी होने की वजह से क्या होता है कि द्वार जो होता है एनस का वो सिकुड़ करके छोटा हो जाता है, तो लैट्रिन जो पास होती है वो लैट्रिन के लिए जगह कम बचती है। वैसी कंडीशन में क्या होता है कि चूंकि स्टूल पास कम होता है तो अंदर कॉन्स्टिपेशन क्रिएट हो जाता है। हमेशा एनल डायलेटर एक आता है जिसको उसको डायलेट किया जाता है, उसको फैलाया जाता है, उसमें तेल लगाना या कुछ ना कुछ ऐसा लुब्रिकेंट लगाना होता है। डॉक्टर हमेशा आपको सजेस्ट करते हैं कि आप उसमें लगाइए या उसको एनल डायलेटर से उसको डायलेट करते रहिए ताकि वो धीरे धीरे फैलता रहे। तो ये कंडीशन आपको बहुत लंबे समय तक करना पड़ सकता है अगर आपने ऑपरेशन कराया है तो, क्योंकि ऑपरेशन कराने का एक बड़ा कॉमन इस टाइप का सिम्टम्स आता है कि एनल स्टेनोसिस या एनल स्ट्रक्चर भी इसको कहते हैं। ये कंडीशन डेवलप हो जाती है अगर वो कट जाता है एनल मसल्स या एनल की जो स्फिंक्टर मसल्स होती है, ठीक है, स्फिंक्टर एनाई इसको बोलते हैं, जिससे स्टूल पास होता है, मतलब स्टूल को रोकने की या होल्ड करने की या खोलने की बंद करने की जो पावर होती है उसी के अंदर में होती है। तो अगर ये होता है तो दूसरा जो कॉम्प्लिकेशन होता है वो होता है कि अगर ये थोड़ा भी रह गया, जैसे ऑपरेशन आपने करा लिया, चूंकि इसमें क्या होता है कि पतली पतली बारीक बारीक कैनाल्स होती हैं, अगर कोई भी कैनाल रह गई तो वो दोबारा फिर से रिकर कर जाती है, ठीक है, फिर से दोबारा वो fistula का फॉर्मेशन कर देती है। आज नहीं होगा, हो सकता है 6 महीना लगे, साल भर लगे, लेकिन बाद में कर देती है। तो कभी भी डॉक्टर से आप जब बात करेंगे तो कोई भी इसके लिए 100% गारंटी नहीं लेता है कि सारे के सारे कैनाल बिल्कुल बंद ही, चूँकि अपने हिसाब से तो इंसान करता ही है, सारा का सारा बिल्कुल ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन अगर थोड़ा भी रह गया और उसमें रहने के चांसेस होते हैं, उसका कारण ये है कि बहुत बारीक बारीक पतली पतली नलिकाएं होती हैं जिसके अंदर में पस पड़ा हुआ होता है, और अगर थोड़ा भी रह गया वो तो दोबारा से फिर से रिकर कर जाता है। तो दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है वो ये होता है कि रिकरेंसी होती है, क्योंकि मेरे पास में कई ऐसे पेशेंट आते हैं जो कि 2 बार, 3 बार, 4-4 बार ऑपरेशन करा चुके होते हैं, फिर भी ठीक नहीं होता है, फिर से उनको करना पड़ता है, फिर से उनको ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। तो ये कंडीशन भी डेवलप हो सकती है, तो इसलिए भी नहीं कराना। और तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण होता है कि अगर आपने ऑपरेशन कराया हुआ है और उसके कारण को ठीक नहीं किया हुआ है तो उसके होने की संभावना दोबारा फिर से रहती है। क्योंकि क्या होता है कि जो कारण है वो कारण नहीं हटाया, क्योंकि आपने किसी चीज़ को मान लिया कहीं पे अगर पस बना हुआ, आपने उसको ट्रैक को काट करके हटा दिया और वापस उसको हील होने के लिए छोड़ दिया आपने, तो क्या होता है कि वो हील होने में टाइम लगता है। एक तो बॉडी में बहुत सारे टॉक्सिन्स इकट्ठे होते हैं, चूँकि आप बहुत सारे एलोपैथिक मेडिसिन आप खाते हो, प्लस उसका जो ट्रीटमेंट होता है उस दौरान में वो घाव धीरे धीरे सूखता है, टाइम लगता है, लंबे समय तक आपको उस तकलीफ को फेस करना होता है। चूँकि अगर किसी को कट हो और वहाँ पे कितना लंबा समय लगता है आप इसको समझ सकते हैं। तो ये बड़ा कारण होता है कि आपने उस जो पीरियड होता है जिसने भी किया हुआ है, आप एक बार उनके रिव्यूज़ सुनिएगा तो वो आपको बताएंगे कि कितना पेनफुल होता है, ठीक है। तो पेनफुल होता है, काफ़ी लंबा समय लगता है उसको हील अप होने में, और प्लस ऐसी कंडीशन को फेस करना बड़ा टिपिकल होता है। जो बॉडी में टॉक्सिन्स जाते हैं वो एक अलग से है, और प्लस जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि बॉडी का जो fistula बनने का जो कारण है वो ठीक नहीं हुआ, कॉन्स्टिपेशन जो है वो ठीक नहीं किया हमने, सिर्फ इसको ठीक किया। अब उस कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए आप एलोपैथिक मेडिसिन आप लंबे समय तक लोगे और बाद में जाकर के वो जो केमिकल चूंकि आपकी बॉडी में जा रहा है, केमिकल जो एलोपैथिक मेडिसिन होती है आपको पता ही है केमिकल होती है, अब वो जब बॉडी के अंदर जा रहा है तो वो एक नई बीमारी पैदा कर रहे हैं आप भविष्य के लिए, क्योंकि जो केमिकल जा रहा है वो केमिकल बॉडी में टॉक्सिन्स के रूप में इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा अलग अलग जगह पर, और वो एक नई बीमारी आपको पैदा करके देगा। तो आपका जो कब्जियत है जिसकी वजह से हुआ है वो तो ठीक नहीं हुआ। कब्जियत का कारण कभी कभी क्या होता है कि मेंटली लेवल पे कोई बहुत सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि जब मैं लोगों को ट्रीट करता हूँ तो मैं देखता हूँ लोगों को कि किसी को पता चला कि मेंटली कोई समस्या है, मतलब कभी तनाव है, कुछ भी है लाइफ में, उसकी वजह से कब्जियत हुई, कब्जियत की वजह से fistula डेवलप हो गया, ठीक है, fistula डेवलप हुआ, फिशर बाद में fistula में कन्वर्ट हो गया। तो कभी कभी इस तरह की चीज़ें होती है। तो जो मेंटल टेंशन है अगर उसको आपने दूर नहीं किया तो बाद में आपको इन सारी चीज़ों का वो बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो जब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट हम लेते हैं तो इसका सबसे बड़ा फायदा यही होता है कि ये जड़ से चीज़ों को ठीक करता है। जड़ से ठीक करने का मतलब क्या हुआ, किसी के जीवन में कारण अगर बना हुआ है मेंटल टेंशन, कोई ऐसा कारण है उसके जीवन में जिसकी वजह से उसका पेट सही नहीं रह रहा है, तो अगर आपने उस कारण को सही कर दिया तो उसका पेट सही होना शुरू हो जाएगा। और आपने अगर उस पर कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन दे दी तो वो कॉन्स्टिट्यूशन जैसे जैसे सही होता जाएगा वैसे ही वैसे उसकी बीमारी भी ठीक होती चली जाएगी। तो दोस्तों ये तीन मुख्य कारण हैं जिसकी वजह से मैं हमेशा मना करता हूँ कि आप surgery ना करा करके होम्योपैथिक मेडिसिन प्रॉपर ट्रीटमेंट में लें और अपनी डाइट का सही तरीके से फॉलो करें, तो आप डेफिनेटली आराम से fistula को ट्रीट कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, ठीक है। और मैंने बहुत सारे fistula के पेशेंट को ठीक किया हुआ है। अगर आप जा करके मेरा रिव्यूज़ देखेंगे बहुत सारे लोगों के उसमें आपको मिलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश की कि आपने अगर ऑपरेशन कराया, surgery के माध्यम से ठीक करने की कोशिश की तो क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन ये कुछ एक चीज़ें मैंने आपको बताई है। उम्मीद है कि आपको इस चीज़ समझ में आई होगी।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। प्लस आपको और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी बताइएगा, ठीक है। और लाइक्स ज़रूर करिएगा, लोगों में शेयर ज़रूर करिएगा जिनको इसकी आवश्यकता है। फिर मिलता हूँ आपसे एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।